hello doston, आज की मेरी वीडियो है urine में blood का आना, यानी पेशाब में टॉयलेट का खून का आना। आज की वीडियो में इसी के ऊपर एक ऐसा उपाय बताने वाली हूँ जिसे करने के बाद आपकी urine में, आपकी टॉयलेट में blood Aana बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और धीरे धीरे बहुत ही कम हो जाएगा। दोस्तों, इसके लिए आपको ये वीडियो पूरी लास्ट तक देखनी है और इस वीडियो में मैं ये बताऊंगी आपको किस चीज़ का कैसे और किन किन चीज़ों का आपको इस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए परहेज करना होगा। दोस्तों, इसके लिए आपको करेला का इस्तेमाल करना है। आप एक छोटा करेला ले लीजिए, आप हरा ताज़ा करेला लीजिए और इस बात का ध्यान रखें कि करेला ज़्यादा पका हुआ ना हो, कच्चा हरा करेला लें। उसके बाद आप उसे एक गिलास पानी में रगड़ लें, अच्छे से उसका खूब जूस बना लें, मिक्सर बना लें और एक गिलास पानी में आपको वो घोल के आप चाहें तो उसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ करेला के जूस से ही आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आपको ये सुबह शाम दोनों टाइम यूज़ करना होगा। अगर आपको करेला खाने में अच्छा नहीं लगता है तो आप उसमें नमक भी डाल सकते हैं। दोस्तों, आपको इसके साथ ही कई चीज़ों का परहेज भी करना होगा, जैसे कि आपको गर्म चीज़ों का परहेज करना होगा, जैसे दालें गर्म होती हैं, आलू वगैरह, आपको इन चीज़ों का परहेज करना होगा। इसके साथ ही आपको ड्राई फ्रूट्स का भी परहेज करना होगा क्योंकि वह भी गर्म होते हैं। तो इसके साथ ही आपको लाल मिर्च, यानी आपके मसालों का भी सेवन बहुत ही कम करना होगा। लाल मिर्च खास करके आपको इस्तेमाल नहीं करनी है जब तक आप इस बीमारी से छुटकारा नहीं पा लेते हैं। आप चाहें तो बहुत ही कम लेकिन हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं आप। हरी मिर्च से कोई दिक्कत नहीं है, हरी मिर्च हमारी सेहत के लिए सही रहती है। दोस्तों, ये एक छोटा सा उपाय है जिसे करने से आपकी urine में, आपके टॉयलेट में blood आने की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा आपको और इससे आपकी बीमारी आगे भी नहीं बढ़ेगी। दोस्तों, अगर आप इस उपाय को कर लेंगे तो आप इस बीमारी से हमेशा के लिए निजात पा लेंगे। यह है एक छोटा सा उपाय। मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay connected, Satya support.